हेलो स्ट्रेंट्स, वेलकम बाक टो मैं शानल सहरीश इंस्ट्यूट्स आज की इस वीडियो में हम बिजनेस लोके कॉंट्राक्ट की जितने भी पॉइंट्स थे उनको हम डिसकस करने वाले हैं लास्ट वीडियो मैंने आप लोगो सरफ ये टेबल दिखाया था अब एक एक पॉइंट को हम डिटेल में समझेंगे वो सारी चीज में आप लोगो आज इस वीडियो में समझाने वाली हूँ अगर आप लोगो ने वो लास्ट वीडियो देखा हो तो मैंने आप लोगो इस सारे टॉपिक्स जो हम बता दिये थे इसके बारे में अब क्या क्या discussion करना है वो सारी चीज में एक एक टॉपिक को लेकर अब चलूँगी one by one ठीक है चली फड़ा फट से स्टार्ट करते हैं वालिट कॉंट्राक्ट से तो यह है वालिट कॉंट्राक्ट की definition a contract that fulfills the provision under section 10 of Indian Contract Act 1872 is a valid contract section 10 Indian Contract Act 1872 Indian Contract Act के हिसाब से valid contract क्या होता है जैसे कि for example a ने offer दिया b को कि वो 5 लाक में अपना घर बेचेगा b ने इस price के ओपर यह offer accept कर लिया यह बन जाता है valid contract ठीक है simple एकदम simple फिर next आता है हमारा void contract void contract क्या होता है an agreement which was legally enforceable when entered into but which has become void due to super winning impossibility of performance इसका मतलब है दो लोगों की बीच में agreement था जो की law की तरफ से enforceable है agreement है law की तरफ से enforceable है दोनों की बीच में contract हुआ है लेकिन suddenly कुछ ऐसी situation आ जाती है जिसकी वज़े से वो contract अब आगे नहीं चल सकता कुछ ऐसी situation ऐसी बन जाती कि वो अब impossible सा हो गया है तो वो बन जाता है हमारा void contract ठीक है for example a contract between a citizen of China and India is a valid contract during peace but if war breaks out between the two countries the agreement will become void जैसे कि for example citizen है एक चाइना का citizen है एक इंडिया का citizen है ठीक है एक चाइना का इंसान है और एक इंडिया का इंसान है दोनों की बीच में contract होता है valid contract जब तक शांती थी लेकिन suddenly पता चलता है दोनों countries के बीच में जो है लड़ाई चिट चुकी है तो उस case में जो है फिर वो contract आगे नहीं चल सकता उसको जो हमें खतम करना पड़ेगा वहीं पे वो contract automatically void हो जाएगा ठीक है वो बन जाएगा void contract क्योंकि वो अब impossible हो चुका है उसको हम आगे लेकर नहीं चल सकते कहने का मतलब है कि कोई भी ऐसा contract जिसमें कोई इनसान एक पार्टी जो है दूसरी पार्टी को force करती है तो वो contract जो है voidable contract कहलाया जाता है अब अगर सामने वाली पार्टी जिसको दबाया जा रहा है प्रेशराइस किया जा रहा है वो अगर चुपचाप वो चीज़ कर जाती है सामने वाली पार्टी के हिसाब से तो वो फिर एक तरसे valid contract ही रह जाता है law के नजर में ठीक है एक्जामपल समझ ये कि राम threatens to kill Rohan if he does not agree to sell his property at very lower price to him राम जो है धमकी देता है थ्रेटेंस मतलब धमकी देना कि वो रोहन को मार देगा अगर उसने जो है एक मतलब कि उसकी property एकडम low price पे उसको नहीं बेची तो ठीक है राम रोहन को धमकी देता है कि अगर उसने अपनी property low price पे उसको नहीं बेची तो वो उसको मार डालेगा here essential element of a free consent is absent कहने का ये मतलब है कि अगर रोहन किसी को नहीं बताता है कि राम की धमकी की वज़ा से वो प्रॉपर्टी को सेल आउट कर रहा है तो वो कॉंट्राक्ट जो है वैलिट कॉंट्राक्ट बन जाएगा अब यहाँ पे लिखावा है कि फ्री कॉंसेंट सबसे पहले मैं आप लोगों ये बता दूँ कि फ्री कॉंसेंट का क्या मतलब होता है तो देखें यहाँ पे लिखा है फ्री कॉंसेंट फ्री कॉंसेंट मेंस वें बोथ पीपल अगर अगर आप लोग नोटिस करें तो यहाँ पे लिखा है here essential element over free consent is absent मतलब की free consent is absent यहाँ पे यह चीज एपसेंट है कहने का मतलब है कि यहाँ पे राम जो है रोहन से जबरदस्ती प्रेशराइज करके यह उसकी property बिकवा रहा है यहाँ पे रोहन नहीं बेशना चाता है लेकिन उसको वो force कर रहा है धमकी दे रहा है अब यहाँ पे भी दो-तीन condition है जैसे कि अगर voidable contract वो होता है जिसमें एक party जो है contract को void भी बना सकती है और valid भी बना सकती है कहने का यह मतलब है कि अगर रोहन accept कर लेता है डर के मारे हां कर देता है और अपना property जो है वो sell out कर देता है राम को तो वो एक तरह से valid contract रह जाएगा अब अगर वो बाद में चाहे कि मेरा जो यह contract है वो void हो जाए voidable कहला दिया जाए तो वो नहीं हो सकता क्योंकि वो contract पहले ही valid बन चुका है तो अगर एक बार contract valid हो गया तो वापस से उसको हम void नहीं बना सकते ठीक है नेक्स आता है हमारा un-enforceable contract तो इट इस a contract which is otherwise valid but cannot be enforced because of some technical defect like absence of a proper stamp यहाँ पे un-enforceable contract का क्या मतलब है कि अगर मतलब कि वैसे तो contract valid ही होता है लिकिन किसी technical issue की वज़ा से वो un-enforceable contract बन जाता है ठीक है जब वो technical issue सही कर दिया जाता है तो वापस से वो valid contract कहलाया जाएगा तो such contracts will not be enforced by the court यह इस तरह के contract जिसमें अगर कुछ technical defect होता है तो वो law की तरफ से court की तरफ से enforced नहीं किया जा सकता until and unless the defect is rectified जब तक वो जो problem है वो सही न कर दिया जाए ठीक है अब problem किस तरह की हो सकती हो सकता है उसमें stamp ना लगाया गया हो अभी ठीक है stamp रह गया हो तो इस तरह की छोटे-छोटे defect की वज़ा से जो है वो court की तरफ से enforced नहीं किया जा सकता और जब वो defect सही हो जाता है तो फिर वो court की तरफ से enforced किया जा सकता है ठीक है अब आप इसको एक example से समझीए A borrows Rs. 10,000 from B A ने जो है B से 10,000 रुपे लिये and makes a promissory note and a 1 रुपी stamp is to be pasted on the promissory note फिर A ने जो है एक तरह से promissory note बनाना चाहा उसने promissory note बनाया लेकिन उसमें 1 रुपे का stamp paste नहीं किया था उसने वो paste करना रह रहा था बस ठीक है the agreement through complete is unenforceable because of the technical defect तो वो agreement एक तरह से complete नहीं मतलब एक तरह से unenforceable contract रहेगा वो valid contract नहीं कहलाया जाएगा because of the technical defect promissory note being under stamp क्योंकि उसमें अभी तक stamp नहीं लगा था ठीक है तो वो एक तरह से आप लोग का unenforceable contract कहलाया जाएगा जैसे कि मैंने पहले बताया classification of a contract on the basis of their formation इसमें कौन-कौन से contract आते हैं तो सबसे पहले है express contract, implied contract constructive and quasi contract e-commerce contract और contract over internet तो ये सारे topics के बारे में हम one by one discussion करेंगे चलिए start करते हैं सबसे पहले आ जाता है हमारा express contract तो हमारा express contract नाम से ही पता चल रहा है express करना मतलब की जाहिर करना तो an express contract is one expressed orally or in written sorry writing but are reflected in thinking behavior or party is concerned express contract क्या होता या तो orally बोल कर या फिर written लिख करके इस तरह से express करना या फिर सामने वाले party के सोचने या उसके body language behavior बात करने की तरीके से 10 तरह की चीज़ें पूछने से express हो जाना कि सामने वाली party interested है इस चीज़ में ठीके इस contract में for example की the bus driver merely stops the bus at the bus stop and the passengers board without being invited तो जब हम जो bus driver होता है bus आती है बस stop पे जाके खड़े हो जाते है जब भी हमें bus पकड़नी होती है तो बस आती है तो क्या driver निकल के आता है कि आईए आईए प्लीज आकर है अगर आपको बैठना हो तो मैं आपको offer देता हूँ अगर आपको मेरी bus में बैठना हो तो आकर बैठ जाईए ऐसा तो नहीं होता है जब bus रुकती है लोगों को पता होता है हमें कहां जाना है bus driver जब bus indicate दे देता है कि मैं बस यहाँ पर लेकर आ गया हूँ अगर आपको आना है तो आप आजाए नहीं आना है तो it's okay कोई force नहीं करेगा है ना तो ये एक तरह से आप लोगों का express contract है उसमें express हो जाता है कि अब bus आ गई है तो हमें बैठना है या नहीं बैठना वो हमारी मरजी है ठीक है simple बात कि behavior से पता चलना चाहिए या written में कि यह contract confirm है दो parties के बीच में ठीक है फिर next आता है हमारा constructive and costly contract it is a contract in which there is no intention on either side to make a contract but the law imposes a contract कहने का मतलब है यहाँ पर law contract बना देता है दो लोगों के बीच में यहाँ पे दो parties जो होती है उनकी intention नहीं होती ही contract बनाने की लेकिन ठीक है for example समझ में आएगा a finder of a lost goods अगर किसी का समान खो गया है for example रास्ते में आप चल रहे हो किसी का पर्स गिरावा मिला है आपको या किसी का कुछ समान गिरावा मिला है तो आप एक obligation में आ जाते हो law की तरफ से कि अगर आपके सामने कोई किसी की खोई वी चीज पढ़ी वी आपने उसे उठाया तो आपकी उपर जिम्मेदारी आ गई है बुसकी कि आप उस इंसान को ढूंडो और उस तक जो है वो समान उसका हिफाज़त से पहुचाओ ठीक है वो उस उब्लिगेशन में आप आ जाते हो तो a finder of a lost goods is under obligation मतलब की जिम्मेदारी to find out the true owner कि उस चीज का जो समान है उसका true owner सही मालिक जो है उसका ढूंड करके उसको return कर दे वो goods ठीक है true owner and return the goods वो goods उस चीज को जो है वापस कर दे तो मतलब अगर आप सारास्ते में for example चल रहे हो आपके सामने कोई चीज पड़ी वी है जो कि किसी का समान for example गिर गया है तो वहाँ पर आप obligation में आ जाते हो आपके उपर law की तरफ से कि आप वो समान का ठीक owner ढूंड करके जिसका वो समान है उस तक वो समान पहुचाओ ठीक है तो यह आप लोग का constructive and quasi contract होता है इसके बाद आता है आप लोग का third point e-commerce contract or contract over internet these contracts are entered into between the parties using internet मतलब कि यह contract आप लोग का internet के थू होता है the electronic commerce different parties, persons create a network which are linked to other networks through EDI electronic data interchange this help in doing business transaction using electronic mode मतलब एक तरह से business transaction के लिए help करता है हमारा EDI और इसमें जो एक तरह से internet पे network के थू है दो parties के बीच में contract हो सकता है ठीक है इसके बाद आजाता है आप लोग का implied contract a contract may be created by the conduct or act of parties and not by their words spoken or written it may be result from a continuing course of conduct of the parties यह contract जैसे behavior से हो जाता है सामने वाली party कुछ बोलेगी नहीं, लिख कर नहीं देगी आप कुछ पेपर वर्क वेगरा नहीं होगा जैसे for example, examples समझ में आएगा where coolie in uniform carries the luggage of A to be carried out of railway station without being asked by A to do so and A allows it, कहने का यह मतलब है कि जब भी आप railway station पे जाते हो तो वहाँ पे red uniform में बहुत सारे कुली होते हैं ठीके, अब अगर आप हो, आपका समान जो है for example, A ले ले लेते हैं A ने एक railway station पे पहुँचा उसका समान जो एक कुली ने उठाया और वो चलने लगा अब साथ-साथ A भी चल रहा था कहने का मतलब है A ने कुली को मना नहीं करा मतलब कि A भी कहीं न कहीं चाता था कि उसका समान जो है luggage उठा कर कि कुली बहार तक ले चले तो A ने बिना कुछ बोल ही permission दे दिया कुली को दोनों के बीच में यह चीज एग्रिमेंट हो गई कॉंट्राक्ट बन गया ठीक है लेकिन कुछ ऐसा नहीं कि पेपर वर्क वे गहरा हुआ यह ओटमेटिकली यह चीज निकल के आ गई मतलब कि लो की तरफ से कि A जो है एग्रि करता है कि इस सर्विस का वो पेमेंट करेगा कुली को ठीक है तो यह केस जो है इंप्लाइट कॉंट्राक्ट का है जो की दोनों के बीच में हुआ किन दोनों के बीच में A और कुली के बीच में A ने जो है बिना कुछ बोले अग्रि कर लिया और कुली ने जो है वो सर्विस दिया है उसको जिसके बदले वो charge लेगा, पैसे लेगा अब आता है हमारा classification of a contract on the basis of performance जिसमें चार points है, executed contract, executory contract, unilateral contract and bilateral contract अब इसको हम एक एक करकी समझेंगे तो सबसे पहले आजाता है executed contract and executed contract is one where both the parties have performed their obligation मतलब कि दोनों parties नहीं अपनी obligation, अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दिया for example, a sells a TV set to b, a जो है अपना TV set b को बेचता है कितने में? 20,000 में, b pays the price and a handovers the TV set to b b जो है पैसे दे देता है और a अपना TV set b को दे देता है, ठीक है? तो यहाँ पर दोनों नहीं अपनी जिम्मेदारी नहीं भा दिया तो यह हमारा executed contract है, ठीक है? Second है हमारा executory contract where the contract is yet to be performed either wholly or partially और one or both the parties have yet to perform their obligation executory contract में क्या होता है? या तो कोई एक party को अपना काम करना रह रहा है या फिर दोनों parties की तरफ से हो सकता है कि contract हुआ है लेकिन जो फर्स उनके थे, जो उनका काम था, उन्होंने अभी तक perform नहीं करा है For example, A agrees to make furniture for B for Rs. 5,000 A यहाँ पर agree करता है कि वो B के लिए 5,000 रुपे में furniture बनाएगा A has yet to make the furniture and B has not made the payment तो यहाँ पर क्या हुआ कि A ने जो अभी तक furniture बनाया नहीं और B ने अभी तक 5,000 रुपे पैसे payment करी ही नहीं ठीक है, तो दोनों ही ने अपनी obligation नहीं नहीं भाई अभी तक So both A and B are yet to perform their obligation Suppose, अब suppose करो कि A has made the furniture but B has yet to make the payment कि A जो है furniture बना देता है लेकिन B ने अभी तक payment करा ही नहीं तो it is executed on A's part but executory on B's part Executed अभी जो मैंने पहला वाला बताया था जिसमें parties जो है अपना फर्स अदा कर देती हैं, complete कर लेती हैं अपना obligation तो वो हो गया executed कहने का मतलब है कि it is executed on A's part कि A ने अपना जो काम था obligation था वो पूरा करा लेकिन B ने अभी तक नहीं करा तो B part की तरफ से जो है वो executory contract है, उसने अभी तक अपना payment नहीं करा इसके बाद आता है हमारा unilateral contract तो in this one party of the contract has fulfilled the commitment इसमें क्या होता है, एक party तो अपना commitment पूरा कर देती है while the other party has yet to do it लेकिन दूसरी party जो है उसका रह रह रहा होता है उसने अपना commitment पूरा नहीं किया होता for example, A has made a contract with B to sell goods to him on one month credit and immediately dispatches the goods A और B के बीच में जो है contract होता है A दुकनदार है, A जो है कहता है कि मैं B को goods दोंगा एक महीने के उधार पर ठीक है और immediately goods को dispatch कर देता है, भिजवा देता है B के घर पे तो उसने A ने अपना commitment पूरा किया A ने अपनी obligation पूरी कर दिया ठीक है, अपनी duty पूरी किया लेकिन A has fulfilled his commitment while B has yet to do it लेकिन अब B की commitment बची है जो एक महीने के उधार पर उसने goods लिया है उसका पैसा उसे time पे वापस करे ठीक है, तो यहाँ पर A का fulfilled उसने अपना commitment पूरा किया A ने और B का बचावा है ठीक है, तो इस तरह की contract हमारे unilateral contract कहलाए जाते है अब आता है हमारा bilateral contract a contract in which both the parties have fulfilled their commitment simultaneously जिसमें दोनों ही party जो है फटाफट से अपना commitment पूरा कर देती है जैसे for example A delivered goods to B and B make the payment immediately A ने जो है deliver करवाए goods B को और B ने उसी time payment कर दिया तो यह हमारा bilateral contract हो जाता है तो यहाँ पर आप लोग के सारे contract complete होते हैं कहीं पर भी कोई बी doubt हो तो फिर से एक बार repeat करके देखिए इसे सब के notes बना लीजे आप लोग ताकि आप लोग confusion ना हो कुछ थोड़े से matching करते वे वाले भी हैं तो आप लोग confusion ना हो इसलिए अपने पास कहीं notes भी बनाते चलिए ताकि exam time पे आप उसको revise कर सकें ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ बाकि अगर आप लोग मेरे चानल पे न्यू है तो फटर फट से इस चानल के साथ जोड़ जाए चानल को सब्सक्राइब कर लीजे और इसी के बगल में बैल आइकन है उसे जरूर से क्लिक कर लीजेगा ताकि जब मैं वीडियो जालू ता आप तक जो है मेरी वीडियो के नोटिफिकेशन पहुंच जाए वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करेगा वीडियो का और बच्चों के साथ शेयर करेगा ताकि उनकी हल्प हो सके मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए स्टे सेफ, स्टे हल्दी और थांक्स दो वाचिंग